Hey everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, आज हम डिस्कस करेंगे Class 8 की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 3 को। आज की इस वर्कशीट में हम समझेंगे आपके चैप्टर सुनामी को। ये सुनामी चैप्टर का फर्स्ट पार्ट रहेगा, यानी आने वाले कुछ दिनों तक हम इसी चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। ये जो आपकी वर्कशीट नंबर 3 है इंग्लिश की, ये वर्कशीट रहेगी आपकी 12 April 2021 की। सुनामी, सुनामी एक नेचुरल डिजास्टर होता है। नेचुरल डिजास्टर कौन सा होता है? जो कुदरत की देन होती है, जैसे अर्थक्वेक हो गया, फ्लड हो गया, सुनामी हो गया, वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, ज्वालामुखी विस्फोट हो गया, ये सभी नेचुरल डिजास्टर कहलाते हैं। ऐसा ही एक नेचुरल डिजास्टर सुनामी 2004 में, जो साउथ इंडिया की बात करें या जो नेबरिंग कंट्री हमारी साउथ की तरफ ओशनिक नेबरिंग कंट्रीज है, वहाँ पर आया था और सबको हिला डाला था, बहुत कुछ तहस नहस कर डाला था। तो उसी पर बेस्ड है ये हमारा एक चैप्टर सुनामी, जिसमें हम सुनामी को समझने की कोशिश करेंगे and we will try to understand the experience of all those people who affected due to that tsunami, जो सुनामी के कारण अफेक्टेड हुए थे। तो चलिए पहले हम बात करते हैं एक छोटी सी एक्सरसाइज की। During the lockdown period India was affected by some natural disasters. Look up the news of last 4-5 months and write the names of place and state where these natural disasters occurred. कि लॉकडाउन की बात करें, लास्ट ईयर की बात हो रही है, तो उस दौरान काफ़ी सारे नेचुरल डिजास्टर्स आए थे। तो यहाँ पे हमें 4 नेचुरल डिजास्टर्स दिए गए, हमें बताना है कौन से स्टेट्स में ये आए थे। तो यहाँ पे अर्थक्वेक की बात करें तो लास्ट ईयर ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स है। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स की बात करें, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, वहाँ पर अर्थक्वेक है वो आए थे। तो यहाँ पर आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट लिख सकते हो, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, असम में से किसी एक स्टेट का नेम मेंशन कर सकते हो। उसके बाद फ्लड्स की बात करें तो काफ़ी सारे स्टेट्स को फ्लड जैसी सिचुएशन का सामना करना पड़ा था। केरला, केरला के बाद असम एंड वेस्ट बंगाल, ये कुछ स्टेट्स थे जहाँ पर, अ, तमिलनाडु भी, जहाँ पर फ्लड आई थी। उसके बाद लैंडस्लाइड्स की बात करें तो landslide it is very common in the northern part की बात करें, हिमालयन रीजन्स है, उन स्टेट्स में काफ़ी कॉमन है। तो यहाँ पे उत्तराखंड में लैंडस्लाइड की और उत्तराखंड के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश में लैंडस्लाइड है, इस टाइप के इंसिडेंट्स हुए थे लॉकडाउन के पीरियड में। उसके बाद साइक्लोन की बात करें तो साइक्लोन तमिलनाडु और महाराष्ट्र में दोनों को हिट किया था साइक्लोन्स ने। तो यहाँ पे एक बार दोबारा से देखिए, अर्थक्वेक में आप लिखने वाले हो अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे फ्लड में एक ही स्टेट लिखना है तो आप यहाँ पे केरला लिख दोगे, लैंडस्लाइड में एक ही स्टेट आप उत्तराखंड लिख दोगे, और यहाँ पे साइक्लोन में you can write Tamil Nadu और महाराष्ट्र को एक स्टेट लिख दोगे। कर लोगे, दैट्स ओके। अगर समझ में नहीं आए तो दोबारा से बैक करके इसको वीडियो को देखिएगा।
उसके बाद नीचे दिया गया दिस लेसन, इस चैप्टर की बात की गई है। In this lesson you will read about another natural disaster. इसमें हम एक नेचुरल डिजास्टर की बात करेंगे, that is tsunami. On 26 December 2004 a tsunami hit parts of the India such as the Andaman Nicobar Island and the Tamil Nadu coast and a few more countries. 26 दिसंबर को, 26 दिसंबर 2004 को सुनामी आती है, जिसने इंडिया के ये पार्ट को, जो तमिलनाडु का कोस्ट है एंड अंडमान निकोबार है, इसको हिट किया था। इसके साथ साथ जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज है, पर्टिकुलरली यहाँ पर Sri Lanka, then the Thailand and the Indonesia, in parts को हिट किया था इस सुनामी ने। और उस सुनामी के कारण there was a huge loss of property and the life. काफ़ी सारे लोग मारे गए थे, प्रॉपर्टी का लॉस हुआ, वो अलग से हुआ था। यहाँ पर दिया गया a tsunami is very large powerful wave caused by the earthquake under the sea. कि सुनामी होती क्या है कि जब अंडर द सी कोई अर्थक्वेक आता है, भूकंप आता है, तो भूकंप आता है, आपको पता है कि भूकंप आता तो धरती कंपती है, कांपती है ना, तो ऐसे ही जब भूकंप आता है, अंडर द वाटर आता है, तो वहाँ पर बड़ी बड़ी वेव्स है वो डेवलप होती है। Okay, tsunami is a very large and powerful waves होती है जो कि अर्थक्वेक के कारण आती है, जो समुद्र के नीचे आता है, तो उसके कारण बड़ी बड़ी लहरें आने शुरू हो जाती है और वही लहरें सुनामी कहलाती है। बी यहाँ पे टास्क दिया गया, can you identify the places marked A and B on the given map. यहाँ पे हमें टास्क दिया गया, टास्क में क्या करना है, ए जो पॉइंट है that is the Tamil Nadu का कोस्ट है, ओके, और बी जो पॉइंट दिया गया है that is the Andaman Nicobar island है। तो इनको हमें मेंशन करना है, तो ये आप अपनी वर्कशीट में मेंशन करोगे। A point is Tamil Nadu and B point is Andaman and Nicobar island. ये अंडमान का जो ऊपर की तरफ का पार्ट है ये अंडमान कहलाता है, southern part is the Nicobar. आप दोनों ही राइट करोगे, Andaman and Nicobar island. The tsunami caused huge destructions and loss of life and property. Here are some stories of courage and survival. जो 2004 की सुनामी थी, जिसके कारण ह्यूज डिस्ट्रक्शंस होता है, काफ़ी सारे लोग हैं वो मारे जाते हैं, प्रॉपर्टी का लॉस होता है। उसी से रिलेटेड जो लोग सर्वाइव थे, उससे बच गए थे, उनकी कहानी इस चैप्टर में दी गई है। तो चलिए उसका पहला पार्ट है हम आज डिस्कस करते हैं। यहाँ पे फॉन्ट साइज थोड़ा सा छोटा दिया गया इस वर्कशीट में और आने वाली कुछ वर्कशीट में भी ऐसा ही रहने वाला है, तो थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा। ये जो हम आज रीड करने वाले हैं, ये हम रीड करने वाले हैं आपकी हनी ड्यू बुक के पेज नंबर 25 और 26 से। These stories are all from the Andaman and Nicobar island से वहाँ की ये कहानियाँ दी गई है। Ignatius was the manager of cooperative society in Kachal. Kachal की कोऑपरेटिव सोसाइटी है, वहाँ पर मैनेजर हैं Ignatius. His wife woke him up at six A M. उसकी वाइफ ने उनको सुबह छः बजे उठाया। Because she felt an earthquake. उसे लगा अर्थक्वेक आ गया, भूकंप आ गया। उन्होंने उठाया, उठो उठो, भूकंप आ गया है। Ignatius carefully took his television set off its table and put it down on the ground so that it would not fall and break. सबसे पहले इग्निशियस ने क्या किया? इग्निशियस ने ये किया कि टीवी को उठा करके नीचे रख दिया। उन्हें लगता था कि अगर टीवी नहीं होगा तो कल मैच कैसे देखेंगे। चलिए ये अलग बात है। तो उन्होंने सबसे पहले टीवी को टेबल से नीचे रखा ताकि वो नीचे ना गिरे। Then the family rushed out of the house. उसके बाद सभी फैमिली मेम्बर्स हैं वो घर से बाहर की तरफ आ गए। When the tremor stopped, जब ये भूकंप का जो कंपन था वो ख़त्म हो गया, बंद हो गया, they saw the sea rising. उन्होंने देखा समुद्र है, उसका पानी है, वो ऊपर की तरफ उठ रहा है। In the chaos and confusion, चारों तरफ हक्का बक्का, हैरान रह गए थे, कंफ्यूजन हो गया था, क्या करें क्या ना करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। Two of his children caught hold of the hands of their mother's father and mother's brother and rushed in the opposite direction. और उसके जो दो बच्चे थे उन्होंने उसके मदर के फादर और मदर के ब्रदर हैं उनके हाथ को पकड़े हुए अपोजिट डायरेक्शन में भागना शुरू कर दिया। He never saw them again. उसके बाद उनको उन्होंने फिर कभी नहीं देखा। यानी these, all these people were swept away by those waves, कि उन वेव्स में वो बह गए थे। His wife was also swept away. उसकी वाइफ है वो भी पानी में बह गई थी। Only the three other childrens who came with him were saved. केवल तीन बच्चे जो उसके साथ आए थे वो बच पाए थे। ये कहानी थी इग्निशियस की। उसके बाद संजीव की कहानी पढ़ते हैं। Sanjeev was a policeman serving in the Katchal Island of the Nicobar group of islands. Nicobar group of island में कैचल आइलैंड है, वहाँ पे वो एज ए पुलिसमैन वर्क करते थे। He somehow manage to save himself. वो किसी तरीके से अपने आप को बचा लेते हैं। Save himself, his wife and his baby daughter from the waves. But then he heard cries for help from the wife of John the guest house cook. उसके बाद उन्हें आवाज़ सुनाई देती है, बचाओ बचाओ, हेल्प। किसकी आवाज़ थी? जो उनके गेस्ट हाउस के कुक थे जॉन, उनकी वाइफ की आवाज़ थी। Sanjeev jumped into the water to rescue her, but they were both swept away. वो पानी में कूद पड़ता है उसको बचाने के लिए, लेकिन दोनों ही बह जाते हैं। ये कहानी थी संजीव की। उसके बाद एक और कहानी है, मेघना की कहानी है। 13 years old मेघना was swept away along with her parents and 77 other peoples. 77 other peoples अपने पेरेंट्स के साथ वो पानी में बह जाती है। She spent 2 days floating in the sea. 2 दिन तक वो प-, समुद्र में ही तैरती रही थी। Holding on to a wooden door, एक दरवाज़ा था लकड़ी का जिसके ऊपर वो बैठी रही, किसी तरीके से उसको सहारा मिल गया, खुद को बचा पाई। Eleven times she saw relief helicopters overhead, ग्यारह बार उसने देखा रिलीफ हेलीकॉप्टर्स उसके ऊपर से उड़ रहे थे, but they didn't see her, लेकिन उन्होंने उसको नहीं देखा। She was brought to the shore by a wave, एक वेव के कारण वो किनारे तक पहुंचती है, and was found walking on the sea shore in a daze, और लगभग बेहोशी की सी हालत में वो वहीं पर किनारे पर मिलती है। तो ये कहानी थी कि कैसे लोगों को सफ़र करना पड़ा था उस टाइम में जब सुनामी आती है। अब हम इसी पर बेस्ड कुछ एक्सरसाइज दी गई, ईजी सी एक्सरसाइज दी गई जिसको हम डिस्कस करेंगे। सी, डी और ई पार्ट दिया गया। फर्स्ट जो पार्ट दिया गया, now complete the sentences with the help of the passage above. Above जो पैसेज हमने पढ़ा उसकी हेल्प से हमें इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है, यानी कि फिलअप्स है जो मैंने आपके लिए कर दिए हैं। मेघना स्पेंड टू डेज फ्लोटिंग, यहाँ पे फ्लोटिंग आएगा, तैरते हुए, इन द सी। कितने दिन बताए? दो दिन बिताए थे। किस तरीके से? Floating. She saw relief helicopters overhead but they didn't see her. तो सेकंड में हमारा रहेगा रिलीफ हेलीकॉप्टर्स को उसने देखा उसके सर के ऊपर से उड़ते, उसके आसपास से उड़ते हुए, लेकिन उन्होंने उसको नहीं देखा। Sanjeev lost his life but saved his wife and his baby daughter from the waves. Sanjeev ने किसको बचाया? हिज वाइफ, यहाँ पे वाइफ आएगा, और सेकंड जो यहाँ पर फिलअप दिया गया वहाँ पर हमें मेंशन करना है बेबी डॉटर को वेव से बचाया। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें, जो नेक्स्ट हमारा फिलअप दिया गया इग्निशियस की बात की गई। Ignatius could only save his dash children who came with him, तो यहाँ पे हमारा रहेगा थ्री चिल्ड्रंस को वो बचा पाए। उसके बाद नेक्स्ट डी टास्क की बात करेंगे, जो डी टास्क हमें दिया गया, in your opinion which words in the list below describe Sanjeev. हमें कुछ वर्ड्स दिए गए और हमें उनको यूज़ करके संजीव को डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पे cheerful, brave, careless, heroic, selfish, selfless और हार्टलेस की बात की गई। तो I think that he was very brave, brave थे, जो कहानी दी गई उसके अकॉर्डिंग ब्रेव थे, तभी तो वो कुक की वाइफ को बचाने के लिए कूद पड़े और अपनी वाइफ और बेबी डॉटर को बचा लिया। He was brave, he was heroic, hero थे वो, एंड ही वॉज सेल्फलेस, उन्होंने खुद की परवाह नहीं की थी। ये दो वर्ड्स हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद ई जो हमारा टास्क किया गया ये भी काफ़ी E for easy, easy task है ये हमारा। यहाँ पे find out the past tense of the verbs in italics from the above passage and rewrite their phrases. हमें क्या करना है यहाँ से, हमें यहाँ से इन फ्रेजेस को रीराइट करना है, किसमें, पास्ट टेंस में। ओके, तो पास्ट टेंस में जैसे यहाँ पे दिया गया फील द अर्थक्वेक, तो इसको किसमें करना है? पास्ट में, तो फेल्ट द अर्थक्वेक हो जाएगा। See the sea rising, see का सा हो जाएगा, saw the sea rising. Come with him, came with him हो जाएगा, पास्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म होगी ना। उसके बाद थर्ड दिया गया hear cries for help, hear का हर्ड हो जाएगा, heard cries for help, past form second form हो जाएगी। Jump into the water, jumped हो जाएगा second form. Wake him up का वोक हिम अप हो जाएगा। तो ये हमने पास्ट फॉर्म में कन्वर्ट ट्रांसलेट कर दिया। तो ये था हमारा ई टास्क। उम्मीद करता हूँ आज की वर्कशीट आपको बहुत मज़ेदार लगी हो, बहुत अच्छे समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने एटलीस्ट फाइव फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.